हेलो दोस्तों मैं हूँ आपकी लीजा and welcome to my show किसमत काद्स और मैं आ गई हूँ लेके कि आज आपका दिन कैसा जाएगा यानि की 30 नवंबर इस महीने का आखरी दिन और फाइनली December and then New Year So, दो चीजे हैं स्टार्ट करने से पहले पहला ये कि आप अपनी राशी को alphabet या अपने date of birth के साब से देख सकते हो दूसरा ये कि ये एक collective reading है हो सकता है ये message सब लोगों के लिए ना हो आईए स्टार्ट करते हैं अपनी पहली राशी से मेश राशी ट्राइम्फ new beginning, rest and rejuvenate and crown chakra मेश राशी वालों को मुझे कही ना कही ऐसा लग रहा है कि आपको सच में rest करने की बहुत जादा जरूरत है थोड़ा सा अपने आपको time दीजे ठीक है अपने thoughts को थोड़ा सा time दीजे अकेले time spent कीजे क्योंकि आपकी life में कोई new beginning तो आ रही है और आईगी और मुझे ऐसा लग रहे है आपको बहुत जल्दी हो रहे है कि आपकी life में कुछ नया हो जाए आपकी life में कोई change आ जाए है और कुछ भी वो चीज होगी, वो चीजे बन रहे हैं अभी उस चीज का सही time नहीं है क्योंकि आप बहुत जादा मुझे ऐसा लग रहे है आप desperate जादा हो रहे हो ठीक है तो उस चीज के अंदर थोड़ा सा थेहरने की जरुरत है अपने आपको थोड़ा सा काम रखो अपने आपको grounded रखो सेंक्टर्ड रखो और जब वो सही time आएगा and you never know कि you know मुझे आपके एक ऐसी energy लग रहे है कि कभी भी वो सही time आ सकता है एक नई journey start होने का कुछ भी एकदम से कुछ नया हो सकता है कुछ अच्छ सा हो सकता है क्योंकि ऐसा आपका time चल रहा है तो उस चीज़ के उपर इतना सोचने की जहरत नहीं है अपनी energy में रहो grounded रहो, calm रहो लेट सी वरिशव राशी वालो का 30th November वरिशव राशी वालो को थोड़ा सा अपने emotional side को लेके ध्यान रखने की ज़रूरत है हो सकता है, या तो आप ऐसे लोगों से deal कर रहे हो जहाँ पर आपको ऐसा feel हो सकता है जहाँ पर आपको realize हो रहा है कि आपका किसी ने फाइदा उठाया है emotionally ठीक है या आपको ऐसा भी realize हो रहा है ठीक है एक उस चीज़ से वाक अवे करते हो दिखाई दे रहे हो इवन दो मुझे ऐसा लग रहे है कि थोड़ी सी मायूस ही है इस चीज़ से निकलने में या कुछ भी लेकिन मुझे ऐसा लग रहे है कि आप अपने इंट्यूशन की सुन रहे हो भगवान आपको उस सिचुएशन से निकाल रहे हैं जो आपके लिए बिलकुल भी सही नहीं है इसलिए आपकी लाइफ में जो हो रहा है वो बहुत अच्छे के लिए हो रहा है जो एनरजी है वो मुझे स्ट्रॉंग इंक्रीज होती हुई दिख रहे है कुछ लोगों के लिए अबरॉड जाना या भार ट्रावल करना भी मुझे दिख रहे है आपका मुझे ऐसा भी लग रहा है कि जैसे आपकी जो फाइनांसे वो और जादा बढ़ने वाले हैं अगर आप प्रॉपर्टी में इंवेस्ट करते हो तो उसमें भी आपको काफी मुझे लाब होता हुआ दिख रहा है है कुछ लोगे को अगर कोई किसी टाइब का बाक पेन होता है या कुछ भी अशा जैसे जैसे आपकी फाइनांसे स्रॉंग होंगे वैसे वैसे आपको बैक्पेनग की क्योंकि मुझे डिख रहे है उस चीज में मुझे एक new beginning आती होई दिख रही है materialistic wealth आपकी मुझे बढ़ते होई दिख रही है let's see हमारी अगली राशी जो की है कर क्राशी कर क्राशी वालों के लिए सबसे पहली चीज तो ये कि आपके लिए 13 नमबर, 5 नमबर, 155 और 6 ये ऐसे नमबर है जो कहीना कहीं important है अगर आपको ये नमबर बार बार कहीं पर दिख रहे हैं और कुछ भी तो आपको थोड़ा सा साबधान रहने की ज़रत है किसी के भैकावे में नहीं आना है मुझे ऐसा लग रहा है आप जैसे किसी के भैकावे में आ रहे हो और अपनी लाइफ में कुछ ऐसा डिसिजिन ले सकते हो जो काफी जादा एक रिस्क फाक्टर इंवल्फ करता है और उसके लिए आपके पास कोई बाक अप्शन भी नहीं है ठीक है एक वो एनरजी भी मुझे डिखाई दे रहे है तो उस चीज को लेके थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की जहरत है लेट सी हमारी अगली राशी कन्या राशी वालों के लिए मुझे ऐसा लग रहे है फाइनली चीजों में में को बालनस आता हुआ दिख रहे है इस्पेशली आपकी रिलेशनशिप्स में मुझे बालनस आता हुआ दिख रहे है अगर आपकी मैं बात करूँ करियर की करियर में डेफिनिटली मैं ये चीज बोलूँगी टीम एफ़र्ट पे काम करना आपके लिए बहुत इंपोर्टन रहेगा अगर आप किसी की हेल्प ले सकते हो क्रियेटिविटी में या कोई भी आप अगर ऐसा कोई ब्रोजेक्ट कर रहे हो वो आपके लिए बेनेफिशल रहेगा आपके अप्स्टिकल्स को हटाएगा दूसरी चीज यह अगर में बात करूँ रिलेशन्शिप्स की तो वहां पे भी मुझे आपकी रिलेशन्शिप्स किसी के साथ काफी स्ट्रॉंग होती होई दिख रहे है औप्स्टिकल्स हटते होई दिख रहे हैं कन्या राशी वालो एक अच्छा बॉंड डेवलाप होता हुआ दिख रहे हैं जहां पे भी कुछ ऐसा तनाप था दो लोगों के बीच में कोई मेंटल कॉंफ्लिक्ट चल रहा था कोई मिसंडस्टांडिंग चल रही थी वो चीज भी कोई खटास चल रही थी वो चीज में में को अब सॉल्व होती होई दिख रहे हैं लेट सी हमारी अगली राशी जो कि है तुला राशी suffering in silence, rest and rejuvenate, triumph तुला राशी वालों के लिए मुझे फाइनली एक अच्छा दिन दिख रहा है ठीक है मुझे ऐसा लग रहा है कि आप किसी चीज में जीत हासल करोगे आपको किसी चीज में एक विक्टरी मिलती हुई दिखाई दे रहे है आपको क्या देखो आपको क्या करना है और जैसे आप वो चीज करते हो वैसे ही आपको उस चीज में विक्टरी मिलती है तो अगर आप कोई situation को भी control करना चाहरे हो या आपको लग रहे है आपको विक्टरी नी मिल रहे है वो सब चीज से रेंडर कर दो आप देखो फिर आपके लिए कैसे चीज सॉल्व होती है लेट सी वरिष्चिक राशी वालों को डेफिनिटली अपना एक स्ट्रॉंग स्टाइंड लेने की ज़रत पड़ सकती है आज आपका टेस्ट हो सकता है कि आप अपने उपर कितना जादा विश्वास रखते हो ठीक है आप कितने अच्छे से अपना खुद का स्टाइंड ल लग रहा है वो देखना चाहरे है कि आपने कितनी अपनी लाइफ में चीज़े सीखी है कि जो लेसं सीखे है वो आप अपलाई कर रहे हो या नहीं क्योंकि आपकी जीत आपके हाथ में है seven number कहीं न कहीं important है कुछ लोग के लिए मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपकी हार जीत आपके हाथ में है कि कैसे आप decisions लेते हो आज के दिन action लेते हो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत जल्दी कोई important decision लोगे या बहुत important चीज़ पर अपना stand लेते होए किसी बात के लिए stand लेते होए दिखाई दे रहे हो दनू राशी वालों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके family में कुछ चीज़े मुझे solve होई दिख रहे हैं कहीं पे भी कुछ अन्भन चल रही थी family members के साथ कुछ लड़ाई चल रही थी या कुछ भी ऐसा किसी finance से related कोई issue चल रहा था कोई property से related या कुछ भी ऐसा कोई issue जो family भी जिसमें involved हो वहाँ पे मुझे आपकी जीत होती होई दिखाई दे रही है वहाँ पे मुझे चीज़े solve होती होई दिखाई दे रही है खार्मनी आती होई दिखाई दे रही है शांती बनते होई दिखाई दे रही है 4 number आपके लिए important हो सकता है 44477 आपके लिए important number ह सकता है आईए देखते हैं मगर राशी का 30th of November spiritual strength, temptation, emotional loss and third eye chakra आज आपको बहुत जादा अपने दिमार में clear रहने की जरुरत है मगर राशी कुछ ऐसी चीज़ी हो सकती है जहाँ पर आपको अपनी intuition से चलना पड़े right discernment एक right decision लेना पड़े सही तरीके से आपको चीज़ों को देखना है आज के दिन ठीक है बिलकुल भी tempted नहीं feel करना है कुछ ऐसी चीज़े सामने आ सकती है जो आपको temporary तो बहुत बढ़ सकती है ठीक है luxury वाली चीज फाइनांस वाली चीज मुझे बढ़ती हुई दिख रही है लेकिन जहां पर आपने पैसे इंवेस्ट कर रहे हो पैसे लगा रहे हो पैसो जो पैसा होता है वो भी एक energy होती है money is an energy तो आप उसको जैसे खर्चोगे जैसे आप जहां पर आप पैसा लगाओगे यह सब चीज़े बहुत जादा करते हैं ठीक है और मगर राशी का तो होता ही शनी देव का भी एक वो होते है भगवान होते हैं ठीक है तो आपको डेफिनिटली अपने discipline की और सही गलत की समझ रखना आप लोग के लिए बहुत इंपोर्टेंट है otherwise एक ऐसा loss हो सकता है जहां पे आप पच्टाओ भी ओके आए देखते हैं कुम राशी वालों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आपको कही ना कहीं मिसंडूस्टुड फील करवाया गया है या आपके ऊपर कहीं ना कहीं किसी ने लांचन लगाया है कुछ ब्लेम गेम डाला है या कुछ भी ऐसा तो लोगों को उस चीज का तुछ दिखने वाला है ठीक है मुझे ऐसा भी लग रहा है कि करियर में specifically कुछ लोग आपके बारे में बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं कुछ अच्छा आपके बारे में बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं किसी को आपकी potential finally दिखाईDe कि शायद से आप इतना सामने से इतने स्ट्रॉंग ना दिखो या कुछ भी लेकिन अंदर से आप बहुत स्ट्रॉंग हो आप बहुत पावफुल हो आपकी लीडर्शिप स्किल्स मुझे स्ट्रॉंग होते हुए दिखाई दे रहे हैं अगर आप कही ना कहीं एक से जादा बि अगर अगर आपको किसी ने कहीं पर गलत साबित किया है तो वहां पर भी मुझे एक अच्छी एनर्जी दिख रहे हैं लेकिन उसके साथ-सक मुझे ऐसा भी लग रहे है कि all that glitters is not gold हो सकता है आपके पास कोई एक ऐसी situation आए जहां पर आपको लगे नहीं इसमें मेरी जीत हो सकते है नहीं बहुत अच्छी opportunity है यहां पर इतना हो सकता है वो हो सकता है बहुत आपको glittery लगे हर चीज इसलिए अपने उस mask को हटा के देखना है चीजों को सही नजरगे से देखना है ठीक है यह समझना है कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती basically mean राशी वालों के लिए यह message है ठीक है 19 नंबर आपके लिए important हो सकता है 19 date आपके लिए important हो सकते है which is 19 December ठीक है आने वाले 19 दिन आपके लिए काफी important हो सकते है और मुझे ऐसा लग रहा है कुछ के लिए ऐसा भी है कि आपके साथ जैसे 2019 में कुछ ऐसी similar चीज हुई थी और वापस से वो चीज हो रहे है लेकिन इस बार आपके हाथ में है कि आप उस situation को कैसे देखते हो ठीक है तो इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है six number important है six number हमें बताता है चीजों को लेक आरे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें